लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अल्टरा या जोके ही कि अल्यूच्त ऑ क्यों भुजअ कुर्चं अल्ट, हएलो, पुलिस कंट्रोल रूम कहते हैं कि वैटस्च गां पो पनुझ का। इछ नियूच्त? कर दो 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 संजना मल उत्रां युनी का थारेना यवारा फाँ हुष है आप? अविनाश, अविनाश मलोतरा मलोतरा एं मलोतरा के मालिक संजन मेरी पत्नी है मैं बूछ सकता हूं कि इस वक्त आपकी पत्नी कहां पर है बात के इंस्पेक्टर मिस्टर मलोतरा शायद आपकी पत्नी का कतल हो चुका है नो श्यू अट वो जाएगा थैंक्यू मिस्टर मलोतरा तो आप और आपकी पत्नी कल रात को यहां पर आये थे जी कितने बज़े आये थे यही कुछ एक टेड़ पजे मजो ठीक से याद नहीं कल रात कुछ सादे हो की थी आपने उनको जख उपर कुछ मिला है जल्द चले उपर अब आपने कावा जल्द चले इसके फोटो ले लो सर कहां से मिला सर यह चाकू सोफे के निचे से मिला है यह राइट मिस्टर मलोतरा कल रात वाके यहां पर कुछ जादा ही हो गया था मैं आपको आपके पत्नी के खुण के इल्दा में गिरफतार करता हूं हलो पुलीस कंट्रोल रहू हुँ वो मुझे मौड डालेगा वैं संजना संजना मेलोतरा यह राइट मुझे यह वो फोने यह वो फोने आपकोच नहीं जानते ही। मैं कुछ नहीं जानता। यह संजना की आवाज है। लेकिन यह सब कैसे हो अज कब हो झालूम। इ Ginspecteur साब अगर यह सच है तो सबसे पहले हमें संजना को धूड़ना चाहिए। मुझे जो भी सवाल पूछने पूछ लेना लेकिन सबसे पहले हमें संजणा को ढूंड़ना चाहिए हमें उसे बचाना चाहिए मुझे तो शरीफाद में लगता है सर आपका experience क्या कहता है होन किया साले ने और तों को पाउं की जूती समझते हैं साले रईजादे जब तक वो पाउं में चुपचाप बिछी रहें ठीक है जहां थोड़ा काटना शुरू किया नहीं हमेशा के लिए छुटी देखिए अप अंदर नहीं जा सकते जो हो रहा हुआ बिना कोट और्डर के आप मेरे क्लाइंट से बयान नहीं ले सकते हैं विश्णू पतनायक मैं हूँ इस केस का इंचार्ज यहाँ पर जो कुछ भी हो रहा है मेरी मर्जी से हो रहा है आपकी मर्जी इंस्पेक्टर आम सॉरी कानून आपको आपकी मर्जी चलाने की इजाज़त नहीं देता अगर पूश्टाश करनी ही है तो पहले कोट से रिमांड ओर लेकी आईए सक्षेना सर्ब वकील साब सही कह रहे है हमें पूश्टाश करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए आखिर अविराज साब कहीं जा थोड़ी न रहे हमारे पास ही है और अगर आपको लगता है कि आप कल सुभह अदालत से अपने दोस्त को बेल दिला कर अपने साथ ले जाएंगे तो आप ही खलाच समझते हैं इसका फैसला तो कल सुभा ही होगा फैलाल तुम्हे अपने क्लाइंट से दो मिनिट बात करना चाहता हूं अकेले में इफ यूट माइंड यह सब क्या होगा यार यह कैसे हुआ तो और संजने तो कल पाटी में थे तो पर यह फाम हाउस यह टेप खून और संजने गई तो गई का तुने भी आते पुलीस वालों की तरह सावाल पुछना शुरू कर दिया आम सॉरी यार मैं सिर्फ यह जानना चाहरा हूँ कि कल रात को हुआ क्या तकि कोट में यह केसे हो सकता के तुझे कुछ भी याद नहीं तुझे लगता है मैं जूट बोल रहा हूँ मैंने संजना का खून के आ तुझे भी मुझे यकीन नहीं यह तु क्या बोल रहा हूँ यार मुझे अपने आपसे जाता तुझ पर इभरोसा है खुन करना दो दूर, तु गभी उस पर हाथ भी नहीं ओठा सकता था तु चिंता मत कर कल सुबह तक तरी बेल हो जाएगी उसके बाद देखते क्या करना है, okay? माई लॉर्ड, फिंगर प्रिंट्स रिपोर्ट पर साफ लिखा है कि चाकू पर पाए गए उंगलियों के निशान, मिस्टर अविनाश मलोतरा के हैं इसके अलावा, टेप पे संजना मलोतरा के आवाज कतल की जगह पर मिस्टर मलोतरा का नशे के हालत में पाये जाना पुलिस के आने के बाद कुछ भी याद ना आने का बहाना करना ये सब इनके खूनी होने के तरफ इशारा करते हैं इसलिए माई लॉर्ड, मैं संजे पाठक अदालत से दर्क्वास करता हूँ किसी भी हालत में इसकी बेल मन्जूर न की जाए टैंक यूर आनर यूर आनर मेरे कलाइन पर जितने बी इल्जाम लगाए गए हैं सब गलत है पुलीस पूछताज करने के बहाने उन्हें परिशान करना चाहती उन पर दबाव डालना चाहती मिस्टर अविनाज मलोतरा एक इजददार आदमी होने के साथ साथ इस शेर के सबसे बड़े बिजनिसमेन है और आदमी जितना बड़ा होता है उसके पास चिपने की जगा उतनी कम होती यूर आनर बेल एप्लिकेशन में साफ साफ लिखा है कि जब तक ये केस खतम नहीं हो जाता मिस्टर मलोतरा ये देश से तो क्या इस शेहर से भी बाहर नहीं जाएंगे तो मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि उन्हें बेल देने में अतराज ही क्या है माई लॉड इनका बड़ा और रईस होना ही इनके खिलाफ जाता है क्योंकि अगर इनको बेल मिल गई तो अपने पैसे और स्टेटस का इस्तेमाल करके ये सच को जूट में बदल सकते हैं इसलिए मैं अदालत से दर्खवास करता हूँ कि जब तक पुलिस इस केस की चार्जशिट तैयार नहीं करती इन्हें बेल नहीं दी जानी चाहिए अदालत मिस्टा विनाश मलोतरा को चौदा दिन के पुलीस रिमांड पर लेने का हुक्म देती है अवी ूवी अवी पापा अवी इस सब क्या होगे अवी मैं आप सुब अमेरिका से आई और फिर तीवी पे नियू सुली यह सब क्या होग अवी उजी भी नहीं मालूम मैं सरव इतना जानता कि यह मैंने नहीं किया तुम कुछ कर भी कैसे सकते हो तुम संजना को कितना चाहते थे यह मुझ से जाता कौन जानता है कुछ तेर की बात है अवी सब कुछ ठीक हो जाएगा ठ्रस्ट मुझ संजना चलो उतर कभी वापस ले रहेंगे चलो ओके इनफ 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 चलो गाड़ी सट करो वो वो तो नहीं तो चार पेक भी होंगे सेख्ड़ो लोग शराब पीते हैं घर जाते अपनी बीवी से लड़ते हैं इसका यह मतलब नहीं कि मैंने बीवी का खौन किया है मैं संजना से प्यार करता था मैं उसकी जान कैसे ले सकता हूं एक्जैक्ली यही तो हम जानना चाहते हैं मिस्टर विनाश की आप जैसा आदमी अपनी बीवी का कतल क्यों और कैसे कर सकता है मिसे संजना का कतल हुआ है आपने नहीं किया लेकिन किसी ने तो किया है किसने यह वी जानने के लिए आपको हमारे साथ कुआपरेट करना होगा अब जितना अपने बारे में मुझे बताएंगे अतनी में आपकी मदद कर सकता हूँ संजन्या का नाम मेरे सिंदगी के किताब के हर एक पढ़ने प लिखा है आप कहा से सुनना चाहेंगे पहले बनने से, पहली बार आप उनसे कब और कहा मिले थे, उससे हुई पहली मुलाकात तो मैं कभी भूली नी सकता, हाई अभी, है सोनिया, कितनी दिल लगा दी तुम्हे आने में, क्या करूँ, अकेला अदमी हूँ, साला काम खुछ समालना पता, पापा देखो कौन आया है, ओ, मिस्टर अविनाश मलोतरा, हाई, आपके पुरानी रेपुटेशन को देखते हुए, हमें तु यह लग रहा था, कि अब हमारी मुलाकात अगले साली होगी, हाई, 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 पापा, चलो, देखा, तुम्हारी रेपुटेशन क्या है, वैसे तुम्हे तुम्हे चल रहा होता था, तब जाके तुम्हारी गाड़ी का हाउन सुनाए देता था, अरे, कॉलेज पढ़ने कोना आता था, वो तुम्हें तुम्हें से मिलने आया करता था, रहने दो, रहने दो, वहां भी मैं तुम्हें ढूंडती रह जाती थी और तुम अपने दोस्तों के सा कि अगर तुम यूएस गई, तो मंगल तुम्हारे शैनी की टांग तोड़देगा शाराप अभी, किती बार का है, जो चीजी का मजब तुराया करो ओके, ओके, रिल्लाक्स पता है, उन्होंने तुम्हारे बारे में क्या कहा? बेरे बारे में? हाँ क्या? उन्होंने कहा कि नए साल के साथ-साथ तुम्हारी जिम्दकी में एक बहुत ही खुबसूरत त्यारी सी लड़की आने वाली है हमेशा हमेशा के लिए हाँ वैसे नए साल तो शुरू होने वारा है लेकिन मुझे वो लड़की कहीं आसपास नजर नहीं आरी और से देखो अभी हो सकता है वो लड़की तुम्हारी आसपासी हो और तुम्हारी उस पर अब तक नजर ही ना पड़ी हो लेडिस और जंटलमेन नए साल के शुरुवात के लिए सिर्फ दस सेकंड बचे हैं ये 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 य आप अपना हाथ हटाएंगे प्लीज ऐसे गुर्की क्या देख रहे हूँ कभी कोई लड़की नहीं देखी क्या देखी तो है पर पहरी नजर में आखोसे दिल में उतर जाए एसी लड़की नहीं देखी अपर ये के लड़की नहीं देखी क्या देखी कर देखी कर देखी कर देखी को नजरे तेरी नजरे ऐसा जादू कर गई नजरे तेरी नजरे ऐसा जादू कर गई दीवानगी से कोई मेरे दिल में उतर गई वो यारो मुझे से तो कहां नहीं जाए कोई जाके उसे ये बताए यारो मुझे से तो कहां नहीं जाए कोई जाके उसे ये बताए कि दिल दीवाना हो गया कि दिल दीवाना हो गया कि दे बता हो गया वो यारो मुझे बताए वो चेहरे को अपने चुपाने लगे जिन्हें ढूडने में जमाने लगे उसी के लिए दिल ये बेदाब है वो लड़की है या फिर कोई खाब है मुझे दूर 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 से सता है एक जलक देखा के छुप जाए ये दिल दीवाना हो गया यारो मुझे से तो कहां नहीं जाए खोई जाके उसे ये बताए जाने अन जाने वो क्या कर गए है नशे में वो कोई नशा भर गए हुआ है नचाने ये कैसा असर ना मुझे को पता है ना उनको खबर मन जुम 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 के चाहे के वो आके मुझे सीने से लगा है नशे तेरी नशे ऐसा चादो कर गई दीवान की सी कोई मेरे दिल में उतर गई ओ यारो मुझे से तो कहा नहीं जाए कोई जाके उसे ये बताए ओ यारो मुझे से तो कहा नहीं जाए कोई जाके उसे ये बताए के दिल दीवाना हो गया ये दिल दीवाना हो गया ये वह कोई ये ये अज़ू तरह बहुआ फ्याए कि हमाए उड़ ज़ना खाई अ ज ज़िए ये यार गई अबभा भाप की यार अबभाब ये तो मट गई आए बीपी थोड़ा लो है बट एवरिधिंग इस ओक्यादवाइस चोट जादा नहीं है मुझे लगता है शायद डर की वज़े से बेहोश हो गई है इंजेक्शन मैंने दे दिया है सवरे तक ठीक हो जाएगी थैंक यू दॉक्टर या वेलकम कि अधिंट मैं पुलीस को फोन कर दना चीए पुलीस बेकार में परिशान करेगी वैसरी डॉक्टर ने का इसे आराम की ज़रूरत है सुआ देखते हैं चल हाई आप जी मैं क्या करूं आप बार बार मेरी जिंदगी में इस तरह दाखिल हो जाती है फुर भी बिना नौक किये कल जात के लिए थैंक्स आपको देख के लगता है कहीं जोच्छी जी की बात सच ना हो जाए जोच्छी जी अब देखिये न पिछले बारा घंटे में तीसरी मुलाकात है हमारी कहीं पार्टी में हमारी कोई आदा तो नहीं पसंदा गई मैं चलती हूँ कमाल है आप गाइब होती हैं मिलने के लिए और मिलती हैं गाइब होने के लिए चली जाइएगा लेकिन जाने से पहले इतना तो बता दीजिए कि मैं किसका शुक्रिया आदा करूँ जी जी मेरा मतलब वो कौन शक्स था जिससे आप डर कर भाग रही थी अगर वो ना होता तो ना भेहोश होती हैं और ना मैं आपको यहां तक ला पाता और जिंदगी भर मुझे इस बात का अफसोस रहता कि मैं पार्टी में आपका नाम तक नहीं पूछ पाया इसे पहले कि आप दुबारा गाइब हो जाए चली से अपना नाम बता दीजेए संजना अविनाश और इस तरह वो मेरी सिंदगी में आगई सब कुछ था उसमें He was beautiful, intelligent, loving, caring और एक कुबी थे उसमें उसके पास नौकरी नहीं थी बस उसकी यही कुबी मेरी चीने का सहरा बन गई Hello That's Shilpa And I have given him to my office in secondary This is Vinay from sales And this is my best friend, our company's legal advisor, Rohit Rohit, this is Sanjana Hi Sanjana Hello Welcome to Malotra and Malotra Let's all give Sanjana a big hand Thank you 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 Through our marketing plan, we are planning to set up a central customer service cell to help support investors who buy small savings products through us We'll also have a customer service support website Okay, and? Sir? Yeah, marketing plan The SMA demand for hand paper Sanjana How many people work with me? I've been doing my job I've been doing my job Maybe I don't know Maybe I don't know Sanjana You're not going to the house? You're not going to the house You're not going to the house For me, the office and the house are the same thing The house is the same thing The house is the same thing Where you're waiting for You're altogether You're not going to the house I am going to the house I'm going to the house And the house is going to the house I'm going to work with you It's good रख एक सब्सक्राइब और आप चलाए ने जाए परीद आपने डिश कि भीर रहते हैं पुर्ड चलो तूटे ना जा आप जा जा ये जी आप गया जा आप गया तू मुझे ठीक संजना ये क्रीज अमने जा नेर टीम मेरें ये चलो मेरे येसाथ जैसे मैं कह रही हूँ वैसी ही करो बैठो यहाँ तीन बच चुके पहले खाना खा मैंने तेह कर लिया कि मैं अपनी बाकी की सिंदगी संजना के साथ ही बिताऊंगा और ये सिंदगी मैं जल्द से जल्द शुरू करना चाहता था पिछले आधे घंटे से तुम यहां से वहां से आ कर रहे हो आप कुछ बोलोगे भी क्या का उसनजना परीबर किसी से प्यार हुआ है परीबर किसी से एसे मिल रहा हूं परीबर किसी के लिए खुछ शॉपिंग की है और क्या यह सब क्या बोल रहे हो तुम जी तो चाहता था कि पुरी दुकान खरीद लो पर डर गया कि कहीं तुम फिर सा मेरी गरीबी पर लेक्षे देना शुर करतो यह सब तुम क्या कह रहे हो मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं तुम से कुछ कहना चाहता हूं संजना कि तो फिर तो लिये जाते हैं लेकिन मंगल सूत्र अपनाय जाता है इसे साथ मोतियों में इसलिए पिरोया जाता है क्योंकि इसके एक एक मोति में एक एक जनम का बंदन होता है बिजनसमेन हो ना इसलिए अपने फाइदे की बात चल समझ में आती है तो सोचा, क्योंना तुम्हें एक ही जटके में साथ जन्मों के लिए अपना बना लो मैं अपना तेल, अपनी जान, अपना सब कुछ तुम्हें दे रहा हूँ क्या तुम इस जन्म में, और अग्य हर जन्म में मेरी बन करोगी इश्क भी महरबाद, खुस्म भी महरबाद दिल मेरे बस में कहा, हा, रेहा, रेहा मेरी चाहतों का समंदर तो देखो मुझे भी कभी अपना कहकर तो देखो कहकर तो देखो, कहकर तो देखो धरकने जब खिली, दो दिशाए मिली रोशन हुआ ये जहा, हा, रेहा, रेहा मुहबत की हद से गुजर कर तो देखो गुजर कर तो देखो, समंदर को बाहों में भर कर तो देखो, भर कर तो देखो, भर कर तो देखो इश्क भी महरबा, खुसम भी महरबा दिल मेरे बस में कहा, हा, रेहा, रेहा मुहबत कर देखो मुहबत के चाहत के एकरार के मेरे लहू में उथरते रहे सासों ने रो रो के मांगी है रब से दुआ मरे कर भी तुम पर मरते रहे एक साथ हम रहेंगे एक साथ हम कहेंगे सासों ने सासों पर लिख दी जो डासता हारे हारे हार कभी मेरे दिल में उतर कर तो देखो उतर कर तो देखो उतर कर तो देखो तुम्हे साईने में सवर कर तो देखो सवर कर तो देखो सवर कर तो देखो काम всю고 झाँ देखो एक बाँ कर दो प्रादा लिफंड़ जी जो वक रर देखो देखो सbles को देखो प्रादा देखो candy खाबों में रहते हो रग रग में बहते हो तुम छाए हो दिल पर बातल हो तुम होटों पे हसते हो आखों में बसते हो तुम मेरी उमंगों की हल चल हो तुम खामोशियों के धारे करने लगे इशारे आखों ने आखों को दे दी है एक जुबा हारे हारे हार कभी दूर एक पल भी रह कर तो देखो अभी जान दे दूंगी कहे कर तो देखो केहे कर तो देखो केहे कर तो देखो इश्क भी महरबा कुसमे भी महरबा दिल मेरे बस में कहा हारे हारे हार मेरी चाहतों का समंदर तो देखो मुझे भी कभी अपना कहे कर तो देखो मुहबत की हद से गुजर कर तो देखो आपकी लव स्टोरी सुनकर तो ऐसा लगता है जैसे आप दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे इतना कि एक दूसरे के लिए जान भी दे सकते थे लेकिन हमारा केस जान देने का नहीं जान लेने का है इसलिए आपकी कहानी में कुछ जादा अंदर खुसना पड़ेगा हमारे पास रिपोर्ट है कि 29 जून को आप अपने दोस्त वकील दोस्त रोहिट सकसेना के साथ होटेल रिजॉर्ट में अपनी बीवी का पीछा करते हुए पहुँचे थे शायद किसी बात पर शक्त था आपको मिसंजना पर मुझे कुछ याद नहीं लेकिन उस मैनेजर को याद है जिससे आपने अपनी वाइफ का रूम नंबर पूछा था अगर आप चाहते हैं तो मैं उसे बुला सकता हूँ मैंने उसका पीछा जरूर किया था लेकर इसका ये मतलब मतलब निकालने के लिए हम है सरकार इसी बात का हमें बगार देती है आप सिर्फ अपनी कहानी बताईए क्या बात हुई थी कि आप पती पत्नी जो एक दूसरे से इतना प्यार करते थे पर अचाना कि ये शक करिष्टा कैसे काइम हो गया तुम अचाना कपड़े पैक करके कहा जा रही हो अरे मैं तुम्हें फोन करनी ही वाली थी मुझे पूना जाना पड़ रहा है कल सुबे तका जाओंगी पूना? हाँ, मेरी एक सहली रहती है वहापर उसकी छोटी बैन बहुत बिमार है तुमने मुझे कभे इस सहली के बारे में बताया ने? तुम मेरी सारी सहली को थोड़ी जानते हो अरे बबा वो मेरी साथ हॉस्टिल में थी पिछले साल उसका ट्रांसफर हो गया था वो अपने आपको कुछ एकेली मैसूस कर रहे थी मैंने का मैं आरी हूं उसकी तसल्ली हो गई खुष अबिनाश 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 हलो स्ट्रेंजर तुमार चाह सबस्पर क्या कर रहे हो मैं तो यहा था रहता हूं पर तुम्हें देखके थोड़ा थोड़ा कन्फूस्ट हूं यह बस्पोस्पोस्ट गो त अमेरिका रइटा राइट हाँ एम इंग नेक्स्ट भी अगए अच्छ वा तो माजी हा मिल गए मुझ वेफोन करने वाली थी अच्छ अवनाश संजना किसी वजह से मुझ से नाराज तो नही है कहीं अन्जाने में मुझसे कोई गलती हो गई हो वाट? ये तुम क्या कह रही हो? रेली अविनाश? वो मुझसे मिलके खुशने ही हुई उसे मुझे देख के अंदेखा कर दिया कब? कल रात, सीवी होटल में मैं पापा के साथ वहां गई थी वो भी वहीं थी मैंने उसे हेलो बोला लेकिन वो मेरे पास से ऐसे गुजर गई जैसे उसने मुझे पहचाना भी न हो संजना और सीवी होटल में? तुम्हें कोई गलत फैमी हुई है संजना तो कल सुबा से पूना गई है तो फिर कल रात को मुंबे में कैसे हो सकती है कमौन अविनाश मैं संजना को देखूंगी और पहचानूंगी नहीं ऐसा कैसे हो सकता है ताइल किया गया नंबर इस वक उपलब्ध नहीं है कृपिया थोड़ी देर बाद कोशिश करें धन्यवाद I really missed you नाराज हो मुझसे अरे पापा निशा की बहन को में तुम सिधा पुना से आ रहे हो नहीं कानपूर से आ रही हूँ अरे बाबा अगर गई पुना थी तो आओंगे भी पुना से ही ना अच्छा चलो तुम्हारे लिए सिप्राइज है अगर तुम पुना में थी तो कल राथ होटल सी व्यू में कौन था मेरा भूत होगा बाइद हुए तुम क्या कर रहे थे माँ पर मैं नहीं सोनिया गई थी माँ पर उसी ने कहा था मुझ से कि तुम बहाँ पर थी और रहे थे मेरा भूत तुम्हें नहीं सोनिया कु नजर आते हैं और क्यों नहीं उससे उसका सबसे प्यारा दोस्त जो चीनले है मैंने अविनाश अविनाश आ लव यू ये देखो आथे वक्त मैं तुमारे लिए क्या लाई अरी बबब लो ना ये ट्राय करो मैं फ्रेश हो के आते हलो हलो मिस संजना मलोतरा ज्रेसिदेंस येस सब्सुजीद बोल रहा हूं कॉटन कलेक्शन जुहू मुंबई से सर कल शाम को संजना जी हमारे आई थी कुछ शर्ट्स वगरा खरीदने वो गलती से अपना क्रेडिट काड यह बूल गई है सर अगर आप चाहे तो मैं आपके घर बिजवा दूँ बस यही पूछना था सर अलो आप रने दीजिए मैं किसी को ओफिसे बेज़ दुआ कलेक्र करने के लिए ओके थैंक्यू बर्यमग्ट सर हाई जालिंग यह ब्रेक्फिस इस रेड़ी चलो फ्रेंच टोस्ट, फ्राइड एग्स, कॉन फ्लेक्स, जूस, इंडियन और कॉंटिनेंटल का मिक्स्चर कहां मिलेगी तुम्हे ऐसे बीवी हाँ अरे चलो तुम्ने मुझे जूट की बोला कह नहीं सकते थे कि तुम्हे यह शर्च पूना से नहीं मुंबाई से लियें और कॉटन कलेक्शन के दुकान पूना हाईवे से 30 किलोमीटर तूर है तुम वहां पहुची कैसे वह भी होटल सी व्यू के सामने वाली ब्रांच से जा सौने ने तुम्हें खुद अपनी आखों से तेखा था मैं नहीं जानती थी अविनाश कि तुम्हें अपनी भीवी से स्यादा भरोसा बाहर की लोग उपर है मैंने कब कहा था तुमसे कि मैं वो शर्च तुम्हारे लिए पूना से लाई थी मैंने जानती तुम अपनी भीवी के बारे में क्या सोचते हो लेकिन तुम्हारी भीवी तुमसे बहुत प्यार करती है और तुम्हारे मन पसंद चीजे लाने के लिए 30-40 किलोमेटर ड्राइव कर सकती है पता नहीं यार तुझे होटल बिजनस में क्यों इंडरेस्ट नहीं है औरना मेरे पास तेरी जितनी दौलत होती ना मैं समंदर के बीच ओ बीच ऐसा होटल खड़ा करता कि दुनिया वाले उसकी मिसाल देते लोग एडवांस बुकिंग के लिए मुझे एमेल बेचते और मैं अपनी मर्जी से उने बुकिंग देते हैं I like them, okay Sanjana कहा Hello? Hi Janu, can I call you back? क्यो? मैं जिम में हूँ डालिंग, वरक आउट कर रही हूँ I'll just call you back, okay? Bye क्या हो, इतने परिशान क्यों आप पर आप खर्जब प्रॉम्ट खर्णाव को खर्णा च्रॉम्ट खर्णाव खर्णाव कर रो खर्णाव को तो यहाई रूक में आया तो यहाई रूक में आया कितने रूम चाहिए कितने रूम चाहिए okay sir, I'll reserve it, thank you sir excuse me, अभी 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 एक औरत बबल सुट में अंदर आई थी मैं जान सकता हूँ कॉन से रूमे गई I'm sorry sir, लेकिन ये इन्फोर्मेशन हम आपको नहीं दे सकता मैं उसका पती हूँ और मेरी बीवी कहां गई है ये जानने का हाक है मुझे, understand? उपर गई है 4th floor मैंने का महाचल के वाद कर दो झाल झाल तंच तेखा तुने देखा तुने रोयत हाँ रिलक्स आविनध्स रोयत मेरे रिलक्स मेरे आखों के सामने अपने आशी के जाथ बैटके चली गई और तुचेज़ नहीं चुब रहाँ नहीं रहाँ अगर उसने मिरसा देवफाई की तुमै उसे जाह से मार दूगा अब्रकिराई देखा तुमाँ एंगे उसे जपांपैसे रहे चाहीं जाहीं sir thank you you're welcome यह एले अब्रक्ष बनाश समझे की कोशिश करो तुमसे जूट बोलने की उसके पास कोई वज़ा हो सकती है एक पत्नी को अपनी पती से जूट बोलने की क्या वज़ा हो सकती है तु क्या करेगा तू क्या कहेगा उससे जाके पिशली बार भी जब वो पुना गई थी और तुझे लगा वो बंबे में है तब क्या हुआ था तेरे हर सवाल का जवाब थाना उसके पास अब इस बार भी ऐसा हुआ तो तू क्या करेगा तू ठीक कह रहा है मुझे संजना के बारे में सब कुछ जाना होगा रोहित मैं संजना के बारे में सब कुछ जाना जाता हूँ सब कुछ अविनाश तू पागल हो गया है घर की बाद सड़क पलाएगा देख तू संजना के बारे में सब कुछ जाना जाता ना तो खुद जान ले खुद उस पर नजर रख, वो कहा जाती है, कब जाती है, किस से मिलती है, क्या बात करती है, यह सब तुझे खुद पता लगाना होगा अविनाश आज पहली बार तुम आफिस को चुबूर कर तो नहीं जा रहे हो क्या? मैं गुद बाई क्रिस क्या है, क्या है, अजर आणोराग चोप्रा की पाटी पे जाना है, उनकी कलब का ओपनिंग है, तीन बार फोन आचुका है, ओके, याग रख, भाई और अभाई क्या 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 कर दो तुम्हें यहां फोन नहीं करना चाहिए था नो इस ओके वो अभी घर से बाहर गए मुझे लगता कि वो हम पे शक्कर नहीं लगा है हमें कुछ दिनों के लिए मिलना नहीं चाहिए इस इंपॉसबल ठीके लेकिन वहानी हम लोग फामाउस पे मिलते हैं आज रात अविनाशन में पार्टी पे जा रहें महां उसे कुछ देर के लिए निकलने की कोशिश करती हमें आपस्ति पे लेकिन आपस्ति अभस्ति राटी आपस्ति वर्माइण पार्टी म donors भाहँ आपस्ति म एपस्ति राटी मत वाहाँ है शॉः छो जो खूदाग रम्स खूदाग रम्स ए से तुट से परिष्ट चाई श्रॉष्ट श्राव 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 चाई चाई चाईवडड़ों Come on, I love you, come on! So keep your heart in a place Shaba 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 Akzar yeh hoota hai pyaar mein Pyaar mein Phuka hoota hai aitobar mein Aashiki meh hum agar milay kabhi So keep your heart in a place Shaba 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 Kish hora Shaba Higher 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 Thank you. नहीं है यहां से नहीं करना, ठीक है मारू हुआ। अकसर ये होता है प्यार में, ठोका होता है एतबार में हुआ, मिलने मिलाने की रात है होटों पे ठितनी ही पात है, खुद से कहां लोग मिलते हैं, गहरों से इनकी मुलाकात है दीवान की अपनी आदत है, उल्जोना हमसे बेकार में अकसर ये होता है प्यार में, ठोका होता है एतबार में हो आशकी में हम मिले अगर कहीं, तो रखना जी दिल को एक्तियार में शाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाशाश क्यों, क्या हुआ, आशिक की जगा अपने पती को देखकर अच्छा नहीं लगा, सोचा होगा जाते ही अपने आशिक की गले लग जाओगी, पर मैंने यहां कर मजाकिर किरा कर दिया, है लगा, अभिनाश, किलाओ मज, तुम्हारी असलियत तो बहुत पहले ही मुझ पर खुल गई थी, पर मैं सही वक्त का इंतिसार कर रहा था, उस दिन होटल सी व्यू में तुम दोनों मेरे हाथों से बच गए, लेकिन आज मैं तुम कमीना, जिसके लिए तुम मेरी आँखों में धूल जोकिया चलियाई, कोई नी, जोट, शुरू से जूट बोलती आयो तुम मुझ से, कभी पूना जाने के बाहने, तो कभी जिम जाने के बाहने, जगा बदल-बदल कर तुम इलती आयो उससे, लेकिन अब मैं ऐसा नही होन कर दोगा, जोट आने पर मैं तुमी सब कुछ बता दूगी, लेकिन तब तक मैं, तब तक क्या हाँ, मैं चुब चब खड़क तमाशा देखता रहूं, अब या तो वो कमीने दुनिया में रहेगा, या मैं, वो जो कोई भी है, मेरी परसल लाइफ का हिस्सा है, और तुम्ह मेरी पतनी हो, संपजी, और मैं तुम्हें पसिर लाइफ की आर में या यह-ईशी, नही करने दूगा, बोलो, कौन है वो कमीना तुम इस वक्त होश में नहीं हो अविनाश इसके बारे में सुभा बात करेंगी मेरी जिंदगी की सुभा तो अब कभी नहीं होगी पर मैं तुम्हारी जिंदगी में हमेशा के लिए अन्थेरा कर तूंका अविनाश प्लीज, आसट स्टोप इट बोलो कौन है वो परना मैं भूल जाओ कि मैं तुमसे कभी प्यार किया तुम्ही जो कुछ कर रहे कर लो तेकिन इस वक्त में तुम्हे उसका नहीं बताऊंगी ओपन दोव ओपन इट अपन इट रखोलो सजरा अपन दोव ओपन इट ओपन इट ओपन इट अपन इट ठीक है मैं भी देखते हो तुम अंदर कब तक वैटती हो एक दिर दो दिर दस दिर मैं आई नीजे बढ़के तुम्हाने दजार करूगा हाँ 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 इसके आगे क्या हो मुझे कुछ पता नहीं होशाया तो आप लोग सब सामने थे संजना जो भी थी जैसे भी थी मैं उसे बहुत बहुत करता था मैं उसकी जान कभी नहीं ले सकता इसका फैसला तो अदालत में ही होगा मैं लॉड अपनी पत्नी संजना मलोतरा का बड़ी बेरह में से कतल कर दिया मैं लॉड ताबित करने के लिए मैं अदालत के सामने कुछ गवा पेश करना चाहता हूं मेरा सबसे पहला गवा है हवालदार रमाकान गोख ले मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा सच के सेवा कुछ ने कहूंगा दो सितंबर की रात तुम्हारी ड्यूटी कंट्रोल रूम में थी जी हां तो क्या तुम अदालत को यह बताना चाहोगे यह ड्यूटी पर रहते हुए तुम्हे क्या काम करना होता है साइब रात को ग्यारा बचे के बाद जो भी फोन आता है आपने चाटन करता है और फोन सुन लेके साथ साथ आमको टेप भी करना पड़ता है अगर कोई अमर्जंसी रहती है तो वारलेस पे पैटर पार्टी को इन पम करने का भी रहता है उसके बाद का काम उनलोक है अगर करता है हलो पुलीस कंट्रोल रहो है फो मुझे मुझे दालेगा संजना संजना वेलोत्ता मेरा बथेमुझे अजया अभी अगर्ण्स आइसेट साइलंस यह तुमन ने तेप किया था? जैया यह वोन तो आप वना थाथ सूबा चार बजे और फोन सुनते है मैंने मेसेज दिया था आरलेस पे क्या मेसेज दिया था जरा अदालत को बताएंगे यही की लड़की की जान खत्रे में उसका आजमन उसको मारने की कोशिस कर रहा है उसको हेल्प का दरूरत है यॉर हॉनर इसका मेसेज सुनते ही इंस्पेक्टर पतनायक फ काम के लिए आपको कोई स्पेशल ट्रेनिंग दी गई होगी हाँ जरूर दी गई है फोन कैसे ट्यप करना कॉल को कैसे ट्रांसपर करना बड़े सब को वार्लेस पे कैसे मेसे देना और किसी की आधी बात को किस तरह पूरी करना राइट जी मिस्टर गोखले अभी अभी जो टेप रेकॉर्डिंग हमने सुना उसमें सिर्फ इतना ही था वो मुझे मार डालेगा मुझे बचा लो मैं संजना मलोत्रा मेरे पती मुझे कि मेरे पती मुझे के बाद आपने क्या समझा, यही कि मेरा पती मुझे मारडा लेगा, लैकिन मिस्टर गोखले यह भी तो हो सकता है, कि मिस्टर संज्णा मलोतरा यह कहना चाहती थी, कि मेरे पती मुझे अकले चोड़के गएं और दूसरा कोई घर में गुसाया है या मेरे पती मुझे बहुत प्यार करते हैं वो ये सद्मा बरदाश्ट नहीं कर पाएंगे या मेरे पती मुझे साथ ले जाना चाहते थे काश मैने उनकी बात मान ली होती या मेरे बती मुझे बचाने की कोशिश कर रहे हैं ये भी तो सकता था जी अर्य ये तो अपरे सोचा ही नहीं Silence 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 in the courtroom प्लीज I said silence in the courtroom I said silence in the courtroom ये अधालत सुम्वार तक मुल्तवी की जाती है आखे बंद करो यह सब क्या है? मैं अच्वबे मंदिर गई थी वही से प्रसाद लाई हूँ अवी मुझे पूरा यखीन है कि फैसरा तुम्हारे खक में ही होगा मैं तो भगवान से ये भी कह कर आई हूँ कि जैसे तुम बाहर निकलोगे मैं सबसे पहरे तुम्हें उनके पास लेकी जाऊँगी तुम्हारे लिए खाना लाई हूँ मुझे मालू मैं तुम्हें नहीं खाया होगा मेरी भूक और प्यास तो संजना के साथ ही चली गई जैन्तियो सुन्या मुझे ऐसा लगता है कि मैं कोई पुरा समना देख रहा हूँ आंके खोलूँगा तो सब ठीक हो जाएगा ऐसा ही होगा अवी ऐसा ही होगा जिस तरह से तुम्हारा दोस्त्रोहित केस लड़ रहा है देखना वो तुम्हें जल्दी यहां से बाहर निकालेगा मिस्टर जुनेजा कि आप अदालत को बता सकते हैं कि इस चाकू पर मिले उंगलियों के निशानों को मिस्टर अविनाश मलोतरा की उंगलियों से आप ही ने मैच किया था बेशक तो आपको यकीन है कि मिस्टर अविनाश मलोतरा ने संजना मलोतरा का खून किया जाहिर है। खुन से से शने चाकूपर एनी के उङलियों के निशान है, तो कात़िये ही होंगे। जबर देखिए तो मिस्टर जुनेजा, क्या ये वही चाकूप है जिससे उस राद को खून किया गया था। लगता तो ये ही है। गोर से देखिए Mr. जुनेजा, यह किसी की जिन्दिगी और मौत का सवाल है, ओके, जी हाँ, यही है, Mr. जुनेजा, अब इस चाकु पे आपकी उंगलियों के निशान है, अगर मैं इसी वक्त आपके घर चला जाओं और इसी चाकु के साथ आपकी पत्नी का खून करके इस चा अब बखवास कर रहे हैं आप, मैं बखवास नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ इस अदलत को सच की जलक दिखा रहा हूँ, जिस तरह उंगलियों के निशान होने के बावजूद, आप कातिल नहीं हो सकते, उसी तरह अविनाश मलोतरा, संजना मलोतरा का कातिल नहीं है, मेरे क्ला से पूरी की पूरी लाश को वह कैसे हटा सकता था, पहले से ये केस, अंदाजों पे चला रहा हूँ, और हो सकता है के खुन हुआ हो, हो सकता है कि अविनाश मलोतरा कातिल हो, और हो सकता है कि अविनाश मलोतरा को कोई कतल के जुर्म में फसाना चाता है, हो सकता है, हो सकता ह जिसने अपनी आखों से सब कुछ देखा हो मैंने देखा है मैंने देखा सब कुछ अपनी इन आखों से कौन है आप आपको जो भी कहना है यहां आकर विटनस बॉक्स में कहिए आप गीता पर हाथ रखकर कसम खाइए जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा सच के सिवा और कुछ नहीं कहूंगा मैं संजना का मामा हूँ इन्ही हातों से इन्ही हातों से पाल पोस के बढ़ा किया है मैंने उस बच्ची को माई लॉड वो अपनी किसी यार से नहीं मिलने जाती थी वो मुझसे मिलने आती थी अपने मामा से और इस कमीने ने उस पर शक करकर मेरी आँखों के सामने उसका खून कर दिया आपको जो कुछ कहना है खुल के और साफ साफ अदालत को बताईए संजना की माँ एक धंदा करने वाली औरत थी अपना जिसम बेच बेच कर उसने अपनी बच्ची की परविरेच की उसकी पढ़ाई की और उसको बढ़ा किया लेकिन एक दिन जब उसकी बच्ची जवान होने लगी उसकी माँ मेरे पास आई हाट जोटकर बिंते की कि इसको कहीं दूर ले जाओ मैंने वह ऐसे ही किया मैं संजना को दूसरे शेल ले गया जब तक उसकी माँ पैसा बेचते ही मैं बहुत खुश था लेकिन एक दिन उसकी माँ कर इंतकाल हो गया वो मर गई पैसा अना बंद हो गया मेरे बस कमाई का और को जरिया नहीं था मैं कमीना हो गया मैं लालची हो गया मैंने संजना को भी उससे धंदे में डालने के कोशिश की जिए धंदे मुसकी माँ थी लेकिन संजना एक शरीफ लड़की थी, उसने बगावत की और भाग गई, मैं फिर अकेला रहे गया, लेकिन एक दिन, एक दिन, मैंने आखबार उठाया, और उसमें मैंने संजना की तस्वीर देखी, उसमें लिखा था, कि संजना की बंबई में एक बहुत बड़े क्रोड़ के आपास जाकर सब कुसासत बता दूँगा, बता दूँगा कि वो एक नाचने वाली, धंदा करने वाली की बेटी है, लेकन संजना, एक सीधी साधी हिंदूस्तानी नारी थी, उसने, उसने अपने पती को धोका नहीं दिया, जूट मूट की हारोज मेरे को कहानिया सोनाती और अपने पती का पैसे बचाती थी, एक दिन, एक दिन मुझे बहुत कुसाया और मैंने कहा कि अगर वाज हमको मुझे नहीं मेलेगी, तो मैं सिधा उसके पती के बाढ़ जाओं और समको सबस्त बता दूँगा, संजना ने मुझे रात को फार्मोस पर बुडाया, रास्त एक ली, दोली, तीन, तीन खंजर उसके पेट में गार दिये, मेरी बच्ची मेरी आँकों के सामने, मेरी आँकों के सामने मर गई, उसकी लाज को उसने कजीटे और देखते देखते फाला उसके पिछे ले गया, वहाँ पर इस गमीनने गट्डा कोदा, और गट्रे के मर गई हाँ, मर गई हाँ, मर गई हाँ Drawa सच बोल रहा है या ज्जूट, इस बात का पता तो मौकाय वारदात पर जाके ही लगेगा कर दो झाल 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 फारंसिक्वालवन अपनी रिपोर्ट सब्मेट कर दी फार्मा उस पे मिला खून का सैंपल बाड़ी से मैच करता है बाड़ी संजना की थी बाकी चीज़े थो उन लोग ने लग ली लेकिन बड़ी मुश्किल से मैं ये तरे ले ले आया हूँ संजना का मंगल सुत्र उसकी आखरी निशानी बिगड़ता है कैसे मुकदर तो देखो उजड़ता है कैसे कोई घर तो देखो बंद है रास्ते प्यार के वास्ते तु है कहा मैं कहा रहा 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 नए मौसमों का पत जड़ तो देखो उदासी की हद से गुजर कर तो देखो सारे गवाहों के बयान और सुबूतों को मद्दे नजर रखते हुए अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि 2 सितंबर की रात मिस्टर अविनाश मलोतरा ने अपनी पत्नी संजना मलोतरा का कतल कर दिया अदालत मिस्टर अविनाश मलोतरा का उम्र कैद की सजा देती है The court is adjourned आए अपनी पत्रा कि आदीज़ु। मलोतरा मलोतरा अपना थाना थेरेको अपना थेरेको छोग छोग कॉछ छोग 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 हालो रोए ठाविनाश पाल रोग हालोग अभिनाश, बहुत बुरी खबर है यार, मैंने सुप्रियम कुट में अपील करने की कोशिश की पर, केस सब्मेट ही नहीं हुआ. I'm sorry, यार, मैं तरे लिए कुछ नहीं कर सका, तु जिस लड़की से प्यार करता था, तुझे उसी का खुनी कहा जा रहा है. मुझे इस बात का अफसोस नहीं, कि मुझे संजना का खुनी कहा जा रहा है. अफसोस इस बात का है, कि मैं उसे बचा नहीं सका. अफसोस इस बात का नहीं, कि मैं सलाखो के पीछे हू. अफसुस इस बात का है कि जिसने मेरी संजना को मुझसे चीना वो अब तक आजाद कुपरा अफसुस इस बात का नहीं कि उसने मुझे पासी पे चड़ाने की कोशिश की अफसुस इस बात का है कि वो कमीना अब तक सिंदा है जो कोई भी हो जावीद चुबाओक, मैं उसे ठोड निकालोंगा तो उज़ यहाँ से बार निकाले, रोह तुम यहाँ से बार निकाले वो सब ठीक है अविनाश लेकिन लेकिन कुछ नहीं, अब तक तो मुझे कानून की मदद से बचा रहा था लेकिन अब तुझे कारूल तोड़के मुझे यहां से निकाला होगा कुछ भी कर कोई भी प्लान बना जितें पैसे काच होते है काच कार लेकिन मुझे यहां से पार निकाल प्लान टीक से बन गया हाँ अगर तुने सब कुछ टीक से कर दिया तो तुझे बार आना से कोई निरोक पाएगा और वो पेपर्स प्यार है लेकिन एक बढ़ फिर से सोच ले यार इसकी कोई ज़रूरत नहीं है प्लान कामयाब होगा और तु बाहर निकलाएगा प्लान कर अपना बिजनस नहीं संभाल सकता उस कमीने को ढूरने के लिए खुछ चुपना पड़ेगा मैं पावर अवटर्णी पर इसलिए साइन कर रहा हूँ ताकि मेरी अपसेंस में तु मेरा बिजनस संभाल सके तुछ से ज्यादा और मैं किस पर भरोसा कर सकता हूँ प्लान किया है इसमें भी सिगरिट है इन सब में से तमागो निकालके तुझे पानी में मिलारा है लेकिन एक बात का ख्याल रखना ये काम तुझे थप करना है जब तेरे आस पास कोई पुलीस वाला हो तुमागो से भरा पानी जब तु पियेगा तब थोड़ी ही देर बाद तेरे दिल की धरकन बहुत तेज हो जाएगी खुन के साथ जब इतना सारा तमागो मिल जाता है तो भी होता है जो दिल का दौरा पढ़ने पे होता है अग्ण तु दर्ना मत यार यह कोई हाट अटेक नहीं जिफ रवाज अटेक के सिंटम से पुलीस वाले तो क्या डॉक्टर्स को भी ऐसा हि लगेगा तुझे हाट अटेक हो रहा है खखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखखख कि अहुआ हो जρाउ कि श१ू हुरे हुरे भी बाँ से रहु जो जो कर चे लो जना चालव जगए छिलेयो जिलेयो जो जञए ठीज चलो अविनाश चलिदी उत्रो, काड़ी बदलनी ए कर दो तुमें सजा ए मौत मिल जाएगी लेकिन मेरी इतनी मेहनत के बाद भी तुम्हें उम्र क्याद की सजा मेली How sad लेकिन चलो कोई बात नहीं जो कानून नहीं कर सका वो अब मैं कर देता जरह सोचो ना विडाश तुमारे मरने के बाद अगर संजना जिन्दा होती तो तुमारे बीवी होने के नाते तुमारी सारी दौलत उसे मिलती लेकिन अब नो संजना अन्नौ बिनाश अन्नौ बिनाश अन्नौ बिनाश अन्नौ बिनाश अन्नौ दौलत अन्नौ अन्नौ रड़ अन्नौ अन्नौ कि डारtes, कि रहलevery के में वाहब कर दूद, कर दूखaran वबना, के राच! वबना, के रिए्ड,े वग्तब वबना, के यार्ष वसनेरी शियाеди पाइसे के लुव पराश अब यहां कैसे पाइश आचा हर रोस कीडर हों उस दिन भी में तुम्हारे लिए गणा लेकर आए थी मैंने देखा, जेल में भगदर सी मजी हुई है, किसी कैदी को स्ट्रेचर पे बाहर लाया जा रहा है, गोर से देखा, तो तुम थे, तुम्हें आप्टोंस में डाला जा रहा था, इससे पहले कि मैं तुम तक पहुंचती, आप्टोंस टार्ट हो गई, और वो लोग तुम्ह ये चानक ये क्या हो गया, ये चानक ब्रेक्स लगी, और एम्बिलेंट सड़क के बीचो बीच आके रुक गई, मैंने भी गाड़ी रोकी, तुम भागने लगे, पुलीस, कोलिया, मैं बहुत दर गई थी, फिर मैंने तुम्हें जाड़ीों की पीछे चिपते होई देखा, मै अपने गाड़ी का नमबर नोट किया और अपनी गाड़ी की तरफ भागी, थोड़ी देर बाद वो गाड़ी तो मुझे मिल गई, लेकिन उसमें कोई नहीं था, इधर उधर देखा, तो मुझे तुम नजर आए, सखमी और बेहोश, अभी, बस, मैं तुम्हें यहां ले आ पहचान के डॉक्टर ने तुम्हारी गोलिया निकाली और तुम्हारा इलाज किया और तुम बच गए मुझे जिंदा रखकर तुम्हें मुझे बहुत बढ़ा इसान किया, सॉन्या पता नहीं यह इसान मैं कैसे चुकाऊंगा इतना जिल्दी हो सके, ठीक हो के मुझे अपना वही हस्ता मुस्कुराता दोस्त वापिस देखे ठीक होना तो मेरी सरुरत है, सॉन्या पर अब मेरे होटों पर हासी, तुम उसी दिन देखोगी, जब मैं रोह तक पहुंचूँगा मेरे चेहरे पर मुस्कुरात उसी दिन लौटेगी, जिस दिन उसके होट हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे ओ सनम ओ सनम, काश होता अगर तुम ने भाजाते, जिन्दगी का सफ़ अगर तुम ने भाजाएंगे ओ सनम ओ सनम काश होता अगर तुम निवा जाते ये जिन्दगी का सफर हम भी तन हान रहते योहीं उम्र भर तुम साथ होते अगर तुम साथ होते अगर ओ सनम ओ सनम काश होता अगर तुम निवा जाते जिन्दगी का सफर हम भी तन हान रहते योहीं उम्र भर तुम साथ होते अगर तुम साथ होते अगर तुम साथ होते अगर तुम साथ होते अगर अपने लबों की हसी ऐ काश दे दू तुझे हाँ मेरी खुशी ले ले तु गम अपना दे दे मुझे काश होती तुम्हें मेरे दिल की ख़बर तुम साथ होते अगर ओ सनम ओ सनम काश होता अगर तुमने भाजाते जिन्दगी का सफ़र हम भी तन हान रहते योहीं उम्र भर तुम साथ होते अगर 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 तुम्हारे पैसों से उससे होटेल खरिद लिया और बहुत बड़ा अभी बन गया है आज उसका बड़ा बनना ही उसके खिलाफ हो गया है रोहित मेरी नदो से छुप सकता है लेकिन बालेस होटल का मालिक नहीं तुम्हे मेरी ने बहुत कुछ किया सोन्या वस एक और काम करता हो मेरा मलेशय का इंतेसाम करता हो अविनाष पुलीस तुमिंध ढूंड रही है इस घर से बहार जाना तुम्हारे लें खत्रों से खाली नहीं तुम देश से बाहर जाने की बात कर रहे हैं प्लीज सोन्यू, प्लीजू टक्सी ये भाइसाब एक मिनट इंदियन, इंदियन? येस कुछ तो मिट्टी तरे पाउं से लगकर आई होगी दिल है के तेरे कदमों में लोटना चाहता है भई आप लोग इंदियन हो के किसी चैनिज की टक्सी में कैसे बढ़ जाएंगे हैं? बताओ, आओ मेरे साथ, चलो छोड़ो छोड़ो समाह छोड़ो जी आए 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 लगता है सुभा सुभा आज मैने अपनी गर्वाली की शकल नहीं देखी इसलिए जो हो रहा बहुत अच्छा हो रहा छे महिने में पहली बार एक जोड़ा मेरे टक्सी में आज बठेगा जी, हनीमोन? नहीं, हमारी शादी नहीं होई नहीं होई तो हो जाएगी, इसमें क्या? आए, वेल्कम टू मलेशिया आप ये बताए कौन सा होटल में जाना पसंद करेंगे पैलेस होटल के बारे में सुने आपने पैलेस होटल? अगेन इंडियन? क्या ख्यालाता है जी आपके? नाम भी लिया तो इंडियन होटल का? वह! पर क्या बात है जी उसके मालिक की? क्या स्टाइल है? क्या अंदाज है? आदमी ओत रोहित कुमार जैसा सिर्फ तीन महिने हुएं जी उसे इंडिया से यहां के होटल खरीदे हुए मगर ऐसा लगता है के सारा मलेशया खरीद दाला हो संत्री से लेके मंत्री तक साभ उसकी जेब में हाँ मगर अपसोस की बात यह है के आज की रात उस इंडियन होटल में भी आप जैसे इंडियन को बुकिंग नहीं मिलेगी वो क्यों वो यू कि आज रात वहां एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल पाटी है मेडम हमें पालेस होटल नहीं उसके आसपास किसी होटल में जाना है आसपास अरे आसपास क्यों वियाक छोटल नहीं के पालेस सामने आप के मतलब कर एक होटल है होटल इस्ताना यह लो बाजसाग हम पहुंच गए होटल इस्ताना जही कि मसाफिर हम भी मसाफिरों तुम भी किसी मोड पर फिर मुदा कात том한다 हैरी जगजीड सिंग मिस इंडिया हां, हैरी मेरा नाम है, जगजीद सिंग की घजले सुनने का फैन हूं, और इंडिया को मिस्करता हूं, हैरी जगजीद सिंग मिस इंडिया, इसके निचे मेरा कैलिफोन नमबर भी लिखा है, सारे मलेसिया के किसी फोन से भी डाल करेंगा नाजी, आदे घंटे में आपकी पैसे? जुटा तारो पचास बार मेरे सर पहार बुरानी माननुगा पर पैसों की बाद कर के सिर्वेंदा किन कर रहे है हुआ इतने दिनों के बाद तो को हिंडोस्तानी सवारी मेरे टेक्सी में बठी है, और वों मुझे भाईसाब केने वाली याप लोगों से मिलक बहुत अच्छा आदमी है ना क्या बात है विनाश अपनी बरबादी और अपने दोस्की आबादी का मंसर देखने के लिए मेरी आखे तरस गई क्या आखे बात अफने प्यादा फ़स्केजिस आखे लिए आखे लिए क्या तरस आखे उब को ऐसली आखे लिए भी दोस्की आखे ब खाफे क्या आखे है झाल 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 today is a very special day today it is 3 months since we bought this hotel and on this day we have signed up for a new palace hotel in singapore Thank you but there is one more reason that makes this day very special and I would like you all to meet that reason my love my life से जिजिना मोहबबत के हाथों में खंजर तो देखो खंजर तो देखो बेवफाई का ये भी मनजर तो देखो प्यार की ये दुआ बन गई बद दुआ मैं जीते जी मर गया बिगड़ता है कैसे मुकदर तो देखो मुकदर तो देखो मुकदर तो देखो तूट देता है कैसे कोई दिल तो देखो कोई दिल तो देखो कुई दिल तो देखो अविनाश…… अविनाश, अविनाश, तुम यहाँ बेठे हो मैंने तुम्हे कहा कहां नहीं ढूंड़ा अविनाश, तुम एगंटे का क्येके गए तीन घंटे हो चुके है क्या हुआ वहाँ पे? तुम्हे तुम्हे रोत मिला? क्या हुआ अविनाश प्लीज मेरी बात का जवाब दो संजना सिंता है क्या अविनाश अगर हम यहां नहीं आते तो हमें शायद सच्चाई का पता ही नहीं चलता अब सबसे पहले हमें पुलीस को इंफर्म करना चाहिए मैं पापा से बात करती हूँ तो हमें इंस्पेक्टर पतनाय को लेकर यहां आजाएंगे और फिर तुम्हें पुलीस से चिपने की कोई जरूरत ही नहीं जो हून तुमने किया ही नहीं उसकी सजा तुम्हें कैसे मिल सकती है तुम हमेशा के लिए बरी हो जाओगे और संजना रोहित की कोली से तुम्हें मर कर सिंदा हो गया लेकिन संजना ने तुम्हे चीतेची मार दिया शायद मेरा अपना प्यार मेरी अपनी तौरत के सामने कम पढ़ गया जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाओ अवी भूल जाओ अपनी बीवी को अपनी पीट में जुरा मारते होए देखे भूल जाओ उसे अपने यार की बाहों में जुमते होए देखे अपनी आखे बंद कर लूँ अपने भाई जैसे दोस्को अपनी बीवी के साथ आयाशी करते होए देखे जुप जाब बैठा रहो कानुन उन दोनों को, उनके कीये गी सजा देगा विनाश कानुन जिरु सजा का, सजा का मजा नहीं लेगा बहुत तड़पा है मेरे दोस्त अबीवी ने मिलकर मुझे अब मैं उन्हें तड़पा हूँ का अब तक जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया मैंने सोचा नहीं था और अब जो मैं उनके साथ करूँगा वो उन्होंने नहीं सोचा होगा एक एक पल का हिसाब लोगा मैं उनसे सजा उन्हें कानून नहीं मैं दोगा मैं यू समझ लो आज से उनकी परबादी के दिन चुरू होगा है ओ मैं गॉड दूद गिर क्या दूद गिर क्या डोंट वरी मैं आफिस में कॉफी पिलूगा लेकिन रोहित Sanjana, my sweetheart, my darling don't worry I can take care of myself रोहित प्लीज आज तुम कहीं मन जाओ वाट दूद का गिरना अच्छा नहीं अब्शगन होता है कहीं ऐसा नहीं कि तुम घर से निकलते में मर जाओं कोई मुझे गोली मार दे या फिर मरा एक्सिदेंट हो जाए Come on, darling, Hindustan शूट गया लेकिन Hindustan की दख्यानू सी बाते तुमारे दिमाग से नहीं Chinese delegation R.S. hotel में क्या काऊंगा उनसे में? कि मेरी girlfriend के हाथ से दूद गर गया तो meeting cancel कर दो Don't be silly Bye Rohit, please office पहुंचते ही मुझे phone करना Hello Can I speak to Jamalal, please The love of eyes The love of eyes And the love of you Mama Oh, man What role is this? You have a phone My phone? Hello Hello Mama Mama मामा, कॉ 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 इस जाननी सकसेना फ्रम ग्लोब मैगजीन, मुझे आपकी इंटिव्यु जाहे थी, मैं चानती हो आपका समय बहुत कीम्ती है कीम्ती है, मैं तेख तुम खाली हूँ, सेक्सी चानना, इस वक तुम कहा हो? मैं पूल साइड पे हूँ, टेबल नंबर फो, आपका इंतजार कर रहय हो, कॉ आएंगे न儿 मै आँ रहा ूग हूँ, है भगवान, जब से मिलीश्या में आया हूँ, सुक्य में नाव चाल रहा हूँ अज मेरी नाव पार लगादे मेरी नाव पार लगादे bod ie मेरी नहों पान लगादे, मेरी नहों पान लगादे बोड़ी हाँ सेक्सी Hello सेक्सी चननना चानी सक्सेना Naughty boy बैठी है मेरा नहां है जमनलाल आपको कौन नहीं पहचानता सर आप मुझे पहचानती है अफकोर्स सर और अब में चाहती हूँ कि पूरी दुनिया आपको पहचान ले मेरी मैगजीन उन इंडियन पे सर्वे कर रही है जो सिफ तीन महीनों में जमीन से आसमान तक पहुंच गए वरी गॉड आप मुझे देंगे ना सर आपका इंटर्व्यू मैंने अपनी जिंदेगे में बहुत सारी इंडियन लडकियों को दिया है लेकिन चानीज लडकी को पहली बर आपका देरा हूँ इंटर्व्यू तो अपर इंटर्व्यू शुरू करें सर आपको यहां इतने लोगों की बीच खोटन महसूस नहीं हो रही सर क्या आप कोई ऐसी चका चानते हैं जा हमारे पास दूर दूर तक कोई भी डिस्टरब करने वाला नहों तो चमनलाल जी आपने एक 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 करके पैसे कमाए या एक ही चटके में अरे पैसों को गोली मारो चंदना अगर तुमारे जैसे एक भी लड़की चीन से पहले यहां आ जाती ही तो दोनों देशों के बीट में कभी जंगी नहीं छिटती ही हिंदी चीनी भाई भाई नौटी बॉई मेरी तो सिर्फ माँ चाइनीस थी तुम जैसा एक हिंदुस्तानी आया और उसने मेरी माँ के साथ जो तुमारे पापा ने तुमारी मम्मी के साथ किया है ना मेरे को तुमारे साथ का नचननना यह क्या करें हो तो माहां देश्वास्तियु को हमेशे के लिए एक करों डालिंग सर्चों दो देशों के बीच की लिए कर रहा हूं उनकी जडूं को मजबूत कर रहा हूं सर्पय के हाथ पूड चलते हैं जय हो यह क्या कर रही हो दोनों हाथ बांदोगी जमनलाल बोलो जान ना यू रिलाक्स अब अब इंदुस्तानी चुप रहेगा और जो कुछ करना है चाइनीज करेगी करो, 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 करो तुम दस्तक गिनो मैं चेंज करके आती हूँ जान अएँ नाएँ आएँ नाएँ बोई जोली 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 वान तो त्री वार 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 शीक सेवन एग नून टेन आएँ अज़ जान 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 तू तो कपड़े बदले गई थी यह चेहरा कैसे बदल लिया चेहरा तो रोहत और तुझ जैसे लोग बदलते हैं पीट पीछे वार करने के लिए मैं जो करूँगा तेरी सामने करूँगा नए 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 यह क्या कर रहा है यह क्या कर रहा तू अरे यह क्या कर रहा है बटा यह क्या कर रहा है कुछ चीजे इनसान जिन्दगी से सीखता है और कुछ मौत से मैं रोहित की गोलियों से बच गया इसलिए मैं तुझे अपनी आगों के सामने जिन्दा चलाओंगा रोहित रोहित कुट्टा है रोहित कमीना है उसलिए तुझ जैसे दोस के साथ धोगा किया संधिना जिन्दा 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 के साथ इतर आयाशी कर रही है जूट बोल रहा है तू जूट नहीं बोल रहा हूं मैं जूट नहीं बोल रहा हूं तो फिर उस रात खुण किसका हुआ था दंदा करने वानी का मेरी बात भया कीर मानो रोहित के प्लैन के मुत्ताबिक तुम संजना पश्चा करते हुए फाह महस तक पोंचे जखले के भाने संजना ने दर्वाजा बंद कर दिया और फिर तुम शराफ पीने लगे जब शराफ के नशे में तुम बिलकुं तुथ होगे संजना ने हम दोनो को फोन किया हेलो पुलीस कंट्रोल रूफ वो मुझे मार डालेगा मैं संजना संजना मलोत्रा मेरा पती मुझे अ हाााााााा! अधालत ने तुमें मुझे में किरार कर दिया रूफ ने सोचा था कि तुमको पांसी की सदा हो जाएगी लेकिन नहीं कोट ने तुमें उमर कैद की सदा सोनाई रूफ बहुत परिशान हो गया उसने तुमका बगाने का प्लाइन बनाया और गाड़ी में बेटा के तुमें तलाब के किनारे ले गया और हमारे देखते देखते उसमें तुम पर गोली चला दी लेकिन बेटा तुम चिंदा मत करना बेकुल चिंदा मत करना मैं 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 तुम्हारे साथ हूँ मैं तुम्हारे साथ हूँ बेटा मैं दाला तुमे लागे सब कुछ सचत बता दूगा सब कुछ सचत बता दूगा बेटा नहीं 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 मैं तुम्हारी तुर्य लोगों के घर नहीं चलाता यानि के तुमने मुझे माफ कर दिया ना बेटे जो पानी से मर चाहे उसके लिए आकी क्या जरूरत आकी का टानी से लिए खनी सेबगे आकी क्या यानिप्ट मैं से अनलुई एक्षण है वे रूम्हार वे रूम्हार इसससी कर दो़के घ्रभ प्रत्न्कें यह यह खुझे टी अप्र्वेसर सोचाना था मापत का ये भी अंचाम आएगा रोएगी तू और दिल को मेरे करार आएगा तीन में से एक तो गया अब जो दिल के ज्यादा करीब है पहले उसे दूर करना पड़ेगा लवार्म लवार्म एके लिएड़ेगा लवार्म एक लावर्म लुखेवा गोने वार्म कोने! कि रखा है... गभ, रह, रह, पुमо, पुमо, पुम któregoुमा इंड का झाओए उखा है! स socialism आहे अरह मतं हो डिम्यम हुआ कर एका चाहा कर घुंकरा थे गिने लूशनी का मांगला तुमे इसे पहले कर चछे अनी नहीं तुमिन हैम तो छोष जिस के लाव जिते हम अजी पराने जोरह मैं नहीं रा contractors जिसके पियर के लिए मैंने सब कुछ कहे, जिसके पियर के लिए मैं कुछ भी कर सकती. जोइध मुझे तुमारी ज़रूरत है, हर वक्त हर पर शुर्ण वाहन एव अlectricता दो आविनाश के सामने हम लोगं मझपूर थे लेकिन यह कैसे मझपूर हैं? कितना पैसा चाहिए तुम्हें, क्यों इतने बजी रहते हो अरवक्त? रोईता रेली लव यू वादा करो कि तु मुझे इसी तरह चाते रोगे इसी तरह प्यार करते रोगे मुझे बहुत पड़ पाया है तुमने मुझे बादा करो तु मुझे कभी छोड़के नहीं जाओगे यह में स्विच किसने अफ कर दिया इसे क्यों देख रही हो मुझे तुम वहाँ क्यों नहीं होना चीए काम खतम हो गया तुम्हारी बहुत याद आगई तो चलाए हाफिस से तुमाभी ओफिस से आ तु यहाँ कौन कहाँ यहाँ मेरी पास, मेरी पीछे उसने मुझे अपने बाहों में संजना मैं तालिंग तो आजकल तुमने मेरे सपने भी देखने शुरू कर दिया नहीं रोहत बिलीव में मेरे साथ इस कमरे में कोई थाँ मैंने सपना नहीं देखा तो पर पूत देखा होगा यहीं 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 यहाँ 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 मेरे साथ यह कहा है तो अभी यही था मैंने उसकी लाश्ट स्विमिंग पूल में तरती हुए देखी कैदे की उनिफॉर्म में उसे गोली लगे हुए थी खून बहरा था का ऀ enfin के वी यह क्या हो गया तुम्हें कभी तुम कह रही हो के अभिनाश फूल में है जूर मैं सच बोल रही हूँ मैंने खुंझ यूर्स अपनी ऊंकली को तेखा एक बात तो थे हुर्ट आज का दिनर कैंसल labourcat तुम्हारी नीन पुरी नहीं हुई, तुम्हें आराम की जुरूरता है, संजना, रिलाक्स, रिलाक्स Ma'am? That way, ma'am? तुम्हारी नहीं हुई तुम्हारी नहीं हुई Ra części Roy adalah दो कुछ था था थाना कुछ था थाना मेरे तुम्हें जेकिन ही किया Asa goof वो मोरह नहीं है, वो जिंदा है मेरा पींचाह कर रहाиход मोकेट में सड़क पर जा जाते हूं वहा आजाता है वह हमारे बारे में जब कुछ जानता है रोइद वह केदे के युनिफर्म में था वो से छोट खोड़ था Sanjana, just shut up रोट, listen to me वो यहां में ले लेशाँ रोट, listen to me, रोट, listen to me, रोट, keep quiet रोट, रोट I won't you, seanjana, please, shut up बेटो यहां में listen Sanjana, enough is enough, बत होगा शेक्ष्यां होगा थोगेद रोट में अविनाष वर्म मर चुका हां और मरे वे रोग वाइवास नहीं राते देखो, तुम्हारी फिजूल बाते सुनने का वक्त नहीं है मेरे पास, और अगर तुम इसी तरह लोगों के सामने तमाश अकरदी रोगी, तो लोग तुमें पागल समझेंगे, पागल, अगर अविनाश जिन्दा होता तो वो यहां मलेशा में कैदी के कपड़ों में क्यों अविनाश यहां नहीं है संजरा, और यहां कभी भी नहीं है, है यू, क्या कर रहे हो आपर, साफ कर रहा हूं, बाद में करना, आपके राओ, जो कुछ पेवासे बूल जा सेजले, अविनाश की याद को दो, किसी ने एक दम सही लिखिया पाची, के जो चुप रहेगा जबाने खंजर, लहू पुकारेगा आस्तीन का, लड़की तो डर गई, अब यह नि मालूं के आप से डर गई, यह अपने कर्तूतों से डर गई, पर मीटर तो डाउन हो गया ना जी, और आप अब किलो मिटर गि तुमने सुबह से कुछ नी खाया, यह सब बाद में, मैं कुछ लेकर आती हूँ, तुम बेठो, मैं लेकर आता हूँ, जब भी आप इनकी इतनी फिकर करती है ना, मुझे आपकी फिकर हो जाती है, कहें कि उनी देती है विनाश भाजी से अपनी दिल की बात, कौनसी बात, अरे चड़ो जी, पिछले पंदरा साल में कम से कम पंदरा हजार सवारियें बिठाईया अपनी गाड़ी में, अरे दुनिया नी गुम में तो के हुआ, दुनिया भर से लोग आगे बैठते है हमारी टेक्सी में, सच बताईए, प्यार करती है ना, विनाश भाजी से, हाँ, करती हूँ, तो बोल दो, और को हल्प सेल्प चाहिए तो, अभी नहीं, इस वक्त अविनाश की दिल में इतनी नफरत है कि प्यार के लिए कुई जगा बाकी नहीं, एक बार नफरत निकल जाए, तो प्यार अपनी जगा खुद बना लेगा, आगे, तो प्लान नंबर टू, हाँ जी, तो मैं एक्टिंग तो कर सकते हो ना, लो, एक्टिंग, भाई साब पिछले तीन साल से मलेशिया की राम लीला में नेगटिव रोल कर रहा हूं, सुर्पनखा का, एक्टिंग, एक्टिंग, तो प्लान यह है, कि कल दस बजे, वो अपने होटल से शॉपिंग के नि कीषया, मारी जान को खत्रा है मैं तुम्हे बता रहू चली जाहो मैं तुम्हे बताराहू जली जाहो! मैं बता रहू आउ राणागा छोड़नना मुझे! मैं सिर्फ आपकी जान बचाना चाहता हूँ मुझे आपसे कोई बात नहीं कर नहीं और अगर आपने आप दुबारा फोट के आप मैं पुलीस को बुलाओंगे समझे दूंख आपण है तूंच वर्फ बात मस knocks रहो नहीं मुझे तबिए क्या सिवितेंगrica गर्लतिल कम सर्दू मुंटेंगima मुझे मालम है कि तुमने रोहित के साथ मिलके अविनाश को खून के लजाम में फसा दिया है और रोहित ने विनाश की सारी दौलत पे कबजा कर लिया है लेकिन अब रोहित के मन में लालच आ गया मैडम लालच कौन तुम? शिकार रोहित का मेरे कुछ समझ में नहीं का रहा है आप समझाता हूँ आप आज शाम को जलानब पांक का कर ना चाहिए बस यू समझिए कि मेरी वजह से एक जान गयी है अब मैं न की सास्अट उन अब दूस्री जान बचाना चाहता हूं आज शाम चलानम पांक के पार्क में आएगा जरूर सब्सक्राइब करें आपको जगां बदल बदल के दिखाई देता ना अरे आपका वहम नहीं है उस रोहित की चाल है वो ऐसा क्यों करेगा आपको सारी दुनिया की नजरों में पागल साबित करने के लिए अब उस दिन आप उसकी मीटिंग में डरके चिला रही थी सब ने देखा मैं यह बात कैसे जानता हूं मुझे रोहित ने बताई मेडम एक बार वो सब के सामने आपको पागल साबित करने में कामयाब हो गया फिर क्या वो आपको होटल के बीसमें माले पे ले जाके ठकका दे देगा और बड़े अराम से सारी दुनिया को बता देगा कि अपने पागलपन के दौरे में आपने खुदकुशी कर ली तुम मैंने अपने इनी हातों से मारा है उसे रोहित के कहने पर और जब मैं पैसे मागने गया तो रोहित ने मुझे मारने की कोशिश करी अरे पैसों का भूखा है वो भूखा मैं की मानती यह सब जूटे यह जूटे अरे मेरी बात ध्यान से सुनिये आज आप एक पार्टी में आज रात उसी पार्टी में वो आपको ट्ड़ कमा आपको खत्म करने के लिए उसने एक आदमी को पैसे रखे आज राड की पार्टी मैसकरेड़ पार्टी है सब लकाब के फीछे होगे लेकिन आपका खुनी किस लकाब के पीछे होगा कोई नहीं जानता देखिए मैं तो ये शहर चोड़की जा रहा हूँ लेकिन आपके पास वक्त बहुत कर ला लकाब के पीछे कातिल गजब भयो रामा जूलम भयो रे क्या समझे एक बात तो समझ मैं है यारी जब प्यार से भरोसा हट जाए तो वही प्यार कितनी जलती नफरत में बदल जाता है क्या बात है कतल करने के राद है क्या जो जल्दी करो पार्टी के लिए देर हो रही है क्या देर है तेख़ राहिन आप दिल दिल हाई दिल दिल ये मेरा मुश्किल है मुश्किल में दिल है ये मेरा समा आतिलाना है यार यहां किस्ता है दुबार दिल दिल हाई दिल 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 ये मेरा मुश्किल है मुश्किल में दिल है ये मेरा जिसके लिए जाने मन गई तु दिल दोड़के जाहा था तुने जिसे गया तुझे जड़के जिसके लिए जाने मन गई तु तिल तोड़के जाहा था तुने जिसे गया तुझे छोड़के दो दिन की थी वो पहार ये प्यार होता नहीं बार बार रप रपा मेरे रपा क्या होगा मेरे रपा दिल दिल हाए दिल दिल ये मेरा मुश्किल है मुश्किल में दिल है ये मेरा क्राओ ट्रुड़के दॉलत ने ओ बेवाका, तुझको दिवारा किया कार्चिल है इस दिल का तू, अब कतल होगा तेरा दॉलत ने ओ बेवाका, तुझको दिवाना किया कार्चिल है इस दिल का तू, अब कतल होगा तेरा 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 भी होगा शिकार, तो कर मौत का इंतदार रपा रपा मेरे रपा, क्या होगा मेरे रपा दिल दिल है दिल दिल ये मेरा, मुश्किल है मुश्किल में दिल है ये मेरा समा, कातिल नहीं यार यहां किसका है दिल पार, ओ ओ ओ ओ रपा, मेरे रपा क्या होगा मीरी रपा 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 मीरी रपा क्या होगा मीरी रपा रपा मीरी रपा क्या होगा मीरी रपा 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 मीरी रपा क्या होगा मीरी रपा अगोजू वही तक से अगयों है! कब कर दो! कुछा, मुझे- कुछा, मुझे- वइसे किल मीजू दो! कब अगयों, मुझे- सजणना, व्टट थाउँ ऑग्ट एक मिनित! एक मिनित! यह केम इस अप रहेत... शजणना यह सब क्या हुरा है? बतलो मेरा नाम अपने गल्दी जुबाद से मैंने तुम पे कितना बहरोसा किया जोहित लेकिन तुम ने मेरे आंखों पर जूटे प्यार की पट्टी पांदली और में तुमारा हाथ पकड़ कर अंधेरे में तुमारे पीछे पीछे आती रही मेरे किसी से शादी की क्योंकि तुम चाहते थे उसे दोका दिया क्योंकि तुम चाहते थे मेरी आंखों के सामने उसकी मौत होते हुए देखी क्योंकि तुम चाहते थे मगर तुम संजना मखवास कर रही हो पागल होगी हो तुम मैं पागल नहीं हूँ तुम मुझे पागल बनाने की कोशिश कर रहे हो, दुनिया की नाजर में, ताकि मोका मिलते ही तुम मुझे अपर रास्ते से हर्टा दो, मैं अविनाश नहीं हू रोयत, और मैं तुमारी गंदी साज़िश का शिकार नहीं बनने वाली, मैं जाद दूंगी, नहीं ले लूगी घर चरो संजना, जो बात करनी हो आप में, तुरे पास मताओ, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, और अज के बाद, अगर तुम या तुम्हारा कोई आदमी मेरे आस पास दिखाएदे, तुम इसे गॉली मार दोगी, I'll kill you, I'll kill you, के बाता है, तुम यहा तुम्हारा कोई वहारा कोई, दुम लेख़े पासमताना, पासमताना, मेरे आल किलिए। एक बार मार करता सल्ली नहीं हुई। तो लो, तो बारा मार लो। क्यों क्या हुआ, अपने जिन्दाओं पर शर्विंदा हो, या मुझे जिन्दा देखकर हैरान हो रही हो। जूट बोलना तुम्हारी आदत है, यह तो मैं चानता था। पर चान लेना तुम्हारी फित्रत है, यह मुझे नहीं पता था। देखो विनाश, जो कुछ भी हुआ उसमें मेरा कोई दोश नहीं। वो रोहती न। रोहत तुम्हें पहलाता गया और तुम उसकी बातों में आते गई। यही न। इसे पहचानती हो संजना। अंगल सूत्रा है। तुम्हारा अंगल सूत्रा। हमारी शादी की निशानी। अगनी के साथ भेरो का बंदन। साथ जीने मरने की कसम। पत्ली का सुखाग। उसका धरम। अपने पती की लंबी उमर की प्रार्थना। और इसे इसे तुमने एक पासारू और हुद की लाश का गैना बना दिया। सिर्फ पैसो के लिए। मैं तो वैसे ही तुम्हारे प्यार के जाल में पागल हो चुका था। एक बार मुस्कुरा कर मुझसे माग लिया हुदा। तो मैं अपनी सारी तॉलत तुम्हारे कदमों में ताल देता। अविदाश, मेरी जोग कुछ भी कियान जाने में गिया। और मैं जो भी करूंगा पूरे होश औखावास में करूंगा। अविदाश, पागल मत बनो। मुझे मार कर तुम कानूं से नहीं बचपाओगे। कानूं मुझे एक बार तुमारे कतल की ज़़ा दे चुका है। तुमारा नहीं दे सकता। अविदाश, पलीज 1956 अविnormारा के लुपल्स अविराश, पलीज अविराश, पलीज अविराश, मतमार म इजे अविरेक सब्सक्राफ़ पलीज माफ कर मार the फ्लीज अविरेक भीज ड्लीज हाँ कोई या ना माने पर मैं जानता हूं तो अपनी गल्फिन को नहीं मानना चाहता था कौन है तू? संजना को दे दे नहीं तो किसी के हाथों तो मरना ही था यू समझ ले वो मेरे हाथों मर कई विचारी मरते वक्त ये भी नहीं जान पाए कि तुपेक कसूर है ये क्या बख्वास कर रहे हो तुम? संजना की लास्ट एडे में पढ़िया है जाके उठाले वरना चीलकवे उठाके ले जाएगे को नो तुम? तुने मुच से दगा किया और तेरी बंदुक से निकली कोलिया तुझे तका दे कई तेरी गोलिया तो मेरे सीने पर बेअसर हो गई लेकिन तेरे तोगे ने मेरे तिल के टुकड़े टुकड़े कर दी जी तो चाहता है तुझे इसी वक्टोली बार दू पर जिस तोलत के लिए तुने मुझे इस दुनिया से अलग करना चाहा पहले मैं तुझे उस दॉलत से अलग करूँगा ये पावर अवटानी के पेपर्स है मुझे मेरी सारी दॉलत वापस चाहिए जिस दॉलत के लिए मैंने अपने सबसे बड़े दोस्त को दोका दिया उस दॉलत को मैं अपने से अलग क्यों ने दूगा वेरी सिंपल जी जिस प्यार के लिए आपने इतनी दॉलत कमाई उसी प्यार की खत्तर जी सोच ले रोहत एक तरफ मेरी सारी दॉलत है और दूसरी तरफ तेरा प्यार मैं हार गया संजना आज मैं तुम्हारे प्यार में हार गया एक दिन इसी दॉलत के लिए मुझे अविनाश की दोस्ती की बली चड़ानी पड़ी थी और आज इसी दॉलत के लिए मुझे तुम्हारे प्यार की कुर्बानी देनी पड़ रही अविनाश, यह जितनी दॉलत तुम मुझसे मांग रहे हो, उसे हर रोज एक संजना करी दी जा सकती है रोइद यू पेस्ट, हो कुझ यू दू दू में? डालिंग, मैं दॉलत के लिए कुछ भी कर सकता हूँ दॉलत के लिए तुम एक चीज नहीं कर सकते अपनी जान नहीं दे सकते नहीं नहीं तुम मेरी जान नहीं लोगे, क्योंकि मैं यहां अकेला नहीं आया वो देखो अब यह गन मुझे देदो वरना तुम्हारी यह प्यारी सी दोस्त मारी जाएगे कम ओन थैंक यू वरी गुड हमारे मलेश्या में एक कहावत है बेवकुफ दोस्त से समझदार दुश्मन ज्यादा अच्छा होता है अविनाश, जान तो तुम्हें फिर से देने पड़ा अविनाश एफ यूफ यूफ यूए कर दो कि एाइव Sबल कि अओ जा टे मिल ere आख जड़ो हाता है कि अब ऑूर कि अब एंग कि अब एन प्पिट अब एंग और एंगर खफिग एंग अब रडर कर आख एंग बो अग दो जग डग गग पर? रो ऑग बो और खी गयाल हुआ हुआ आग आग! जी तो चाहता है तुझे हिंदुस्तान की गलियों में ले जाके गोली मारू पर डरता हूं कि सच सामने आ गया तो लोग दोस्ती में एद्बार करना छोड़ते के मुझसे आगे निकलने की चाहने तुझे दोस्ते दुश्मन बना दिया तौलत की भूक ने तुझे आशिक से दलाल बना दिया खराच आज मौत के डर ने तुझे आदमी से कुद्धा बना दिया हंद्धा जाओ हंद्धान बना दिया हंद्धा अँश्म हंद्धाओ रियए हंद्धा हंद्धा में कहावत है, कुटा जब तक वफदारी करे, उसे भर पेट खिलाओ, और जब पागल हो जाए, उसे गोली मारताओ मेरा नाम अनवर हुसाइन है, मैं इंडियन एमबसे से हूँ इसब क्यार, ये लोग कोन है? इसपेक्टर नाया के लोगे नाय लोगे चांग नाया को अरेस्किया जारहा है क्या? क्यों? मेरा जुर्म क्या है? आपका जुर्म आपके आखोते देख लीजिए मिसंजना, आपका जुर्म ये है के आपने मिस्टर रोहित का खून किया है क्या है? क्या है सच नहीं कि रिसंटली आपका और आपके बॉइफ्रेंड के बीच में कुछ तनाव चल रहा था आपकी दिवाग यहालत ठीक नहीं, यह हमने सुना है आप इसकी दवाईयां भी लेती है आपने सब के सामने पार्टी में उसे मारनी की धंकी थी जब उसे कुछ नहीं किया तो आप उसे मारना क्यू चाती थी इस गन पर सिर्फ आपके उंगलियों के निशान है यह झाने जिसर्मिसर्ण रोइस का खून मुआ था यह झाने यह झाने आपने रोइस के बाडी काट से पार्टी में छीए थी तिन ए यूँ को बोच्टन हुआ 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 ऐस Почему बोच्टन हुआ दिन इन्से मेलिये इंस्पेक्टर सहब मुझे जान से भी प्यार करने वाली मेरी पतनी I'm very sorry Mr. Avinash खानून ने आपके साथ जो कुछ भी किया वो मैं आपको लोटा तो नहीं सकता लेकन हाँ खुले आम प्रेस में अपनी गलती मान कर आपकी इज़त जरूर लोटाऊंगा ये मेरा वादा रहा मिस संजना गुडबाई नहीं कहूंगा मैं आपको क्योंकि हम दुबारा मिलेंगे आज से साथ साल बात हिंदुस्तानी अदालत में अविनाश अविनाश पुझे यहां से बाहर निकालो मैं janती हुDR मिरी पना नहीं रे सकते ना प्यार तो उसी दिन हाथा जिस दिन मैंने तुम्हें रोहिद की पाहों में देखा था और आज सलागों के पीछे देखकर नफरत करिस्ता भी हमेशा के लिए खतम हो गया आज की बाद मैं किसी संजना को नहीं जानता अभिदाश, अभिदाश मुझी और छोड़ के मत जाओ अविढ समय पतसुम Shooting मैं मैं ऑादियां की अविढ आज समय झादियां की बादियां की मैं समय जादियां की पत्यां की झादिए taka परत जो आजए और दो भी तुम्हें वैठी हो और मैंने तुम्हें काहनी ढूड़ा तुम्हारी घर पर गया तुम्हारी पापा के आफिस तुम्हारी जूली शॉप पर यहादा कि मैं तुम्हें ढूंटे ढूंटे तुम्हारे जोची जी के घर भी पहुँच गया अविनाश प्लीज जोची जी का मजाख मत हुड़ाओ मैं मजाख नहीं कर रहा जान्दियों जोची जी ने उम्हारे बारे में मझसे क्या क्या क्या? क्या? उन्हे ने क्या कि आज कर सूरज ढलने से पहले सुन्या की जिंदगी में हमेशा के लिए रोशनी आ जाएकी उसे एक ऐसा लड़का मिलेगा जो से धेर सार अप्यार और बहुत सारी खुशियां देगा Really? सुरज ढलने वाला है पर अफसोस कि मुझे आसपास कोई ऐसा लड़ का नजर नहीं आ रहा त्यान से देखा शायद वो तुम्हारे आसपास ही हो और तुम्हारी उस तक नजर नहीं पहुँच रही हो मेरी नजर उस पे हमेशन थी उसकी नजर नहीं मुझे कभी नहीं पहचाना देर सही सही पर अब मैं उससे अची तरह से पहचान क्या हूँ उसकी तरकने वे मुझे साफ सुनाई दे रही है जो बस एकी बात कह रही है I'm sorry Sonia I love you तो मैं भी उस लड़के से बस एकी बात कहना चाहती हूँ I love you too